ये तस्वीर है पाकिस्तान का सच, ये तस्वीर है पाकिस्तान को करारा जवाब। कश्मीर हो या फिर पंजाब, राजस्थान हो या फिर हो गुजरात, अगर पाकिस्तान कहीं भी भारत को चुनौती देगा तो अंजाम क्या होगा वो ये तस्वीरें साफ साफ बता रही हैं और समझा भी रही हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि इन तस्वीरों में ऐसा क्या है, तो चलिए वो भी आपको बता देते हैं। इन तस्वीरों में कपड़ों से ढकी जो चीज दिख रही है वो कोई वस्तु नहीं है, बल्कि एक लाश है, वो भी एक पाकिस्तानी घुसपैठी की। जी सही सुना आपने। सीमा सुरक्षा बल ने जम्मू और कश्मीर के कठुआ जिले के सांबा सेक्टर में बॉर्डर पर एक पाकिस्तानी घुसपैठिए को मार गिराया। केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल ने अपने एक बयान में कहा है कि BSF के जवानों को सुबह के करीब 9:45 पर घुसपैठिए की हरकतों के बारे में पता चला, क्योंकि उस वक्त वो बॉर्डर आउटपोस्ट चक फकीरा में 64 नंबर सीमा चौकी के पास सुरक्षा घेरे की ओर आगे बढ़ता चला आ रहा था। BSF ने कहा कि बार बार चेतावनी देने के बावजूद वो सीमा सुरक्षा के घेरे की ओर आगे बढ़ता चला आ रहा था, जिसके चलते BSF के जवानों ने उसे गोली मार दी। उसके शव को बरामद कर लिया गया है। जिस जगह पर उस पाकिस्तानी शख्स को ढेर किया गया वो अंतर्राष्ट्रीय बॉर्डर से जगह करीब 40 मीटर ही दूर पर स्थित है।
ये सांबा डिस्ट्रिक्ट में हमारी पोस्ट है चकफकीरा, उसका एरिया है। करीब रात के 2-2:30 बजे हमने एक सस्पिशियस मूवमेंट जो है वो नोटिस करी थी और उसको हम प्रॉपर ट्रैक करके रखे हुए थे। फिर उसके बाद में ये आदमी जो है वो छुप गया था रात के वक्त में, और उसके बाद सुबह फिर उसको ट्रैक करते करते जब ये अचानक 9:30-10 बजे के आसपास में इसने एकदम झाड़ियों से निकला है और बॉर्डर फेंस की तरफ एक बड़े अग्रेसिवली मूव करना शुरू किया है। तो संतरी ने इसको वार्न किया, भाई आप रुक जाइए, वापस चले जाइए यहाँ से, लेकिन वो चलता गया और फेंस के नज़दीक में आ गया। तो संतरी ने दोबारा वार्निंग शॉट वगैरह फायर किया है और उस पर इसको लगी है। और बाकी इसका एरिया का हम लोग सर्च करेंगे, अभी वेट कर रहे हैं पुलिस पार्टी का और पाकिस्तान रेंजर्स का।
इन दिनों पाकिस्तान लगातार ये कोशिश कर रहा है कि कैसे भी करके वो भारत में आतंकियों की घुसपैठ करवा सके, लेकिन वो कामयाब नहीं हो पा रहा। हाल ही में पाकिस्तान के एक और शागिर्द को Jammu-Kashmir पुलिस ने दबोचा था। Jammu-Kashmir पुलिस को यह सफलता एक संयुक्त ऑपरेशन में मिली थी। जम्मू पुलिस और अनंतनाग पुलिस द्वारा चलाए गए एक ज्वाइंट ऑपरेशन में खूंखार आतंकी हिदायतुल्लाह मलिक पकड़ा गया था। हिदायतुल्लाह मलिक को पुलिस ने सोफिया जिले से दबोचा था। हिदायतुल्लाह मलिक लश्कर ए मुस्तफा नाम का संगठन चीफ है, जो कश्मीर घाटी में जैश ए मोहम्मद की एक फ्रंट ऑर्गेनाइजेशन बताई जाती है। Jammu-Kashmir पुलिस द्वारा उसकी पूछताछ की जा रही है ताकि उसके फैले आतंकी नेटवर्क को एक्सपोज किया जा सके। ब्यूरो रिपोर्ट, Bharat tak.